हेलो दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं चक्रवृद्धि ब्याज के कुछ सवाल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो कि दो वर्ष या तीन वर्ष के अंतर वाले डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो मैं डायरेक्ट बताने जा रहा हूँ बगैर बातचीत किए हुए। तो मैं सवाल को पढ़ने जा रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज के दो वर्ष या तीन वर्ष का अंतर वाले सवाल, CI SI English में बोलते हैं। कंपाउंड इंटरेस्ट फुल फॉर्म होता है और सिंपल इंटरेस्ट। जैसा कि मैं पहला सवाल पढ़ने जा रहा हूँ, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलो बताते हैं। जैसा कि किसी धन पर पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज सी आई हमने शॉर्ट में लिखा है, आप लोग समझ लीजिएगा, तथा साधारण ब्याज का अंतर पैंतीस रुपये है। देखिएगा ध्यान से, अंतर पैंतीस रुपये है तो वह धन कितना होगा। तो इसके लिए फार्मूला होता है, जैसा कि मैं बताने जा रहा हूँ, फार्मूला के बगैर आएगा नहीं। आएगा तो एक एक वर्ष का आपको पहले सी आई निकालना होगा, एस आई निकालना होगा, तो आप डायरेक्ट फार्मूला में रखेंगे तुरंत आ जाएगा। तो इसके लिए फार्मूला होता है सी आई माइनस एस आई, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज बराबर दो वर्ष के लिए है फार्मूला, दो वर्ष के लिए। मूलधन को हम पी से लिखते हैं, मूलधन ब्रैकेट में आर दर बटे हंड्रेड सौ का होल स्क्वायर, ठीक है, होल स्क्वायर। अब इसी में रख देंगे तुरंत आ जाएगा। दो वर्ष में केवल लगेगा, तीन वर्ष के लिए अभी बताऊंगा, नीचे सवाल है उसमें दूसरा फार्मूला है। तो सी आई और एस आई का अंतर कितना है? सी आई और एस आई का अंतर है हमारा पैंतीस रुपये, ठीक है। किसी धन पर, धन तो हमें पता नहीं है, मूलधन निकालना है हमें। तो सी आई और एस आई का अंतर है पैंतीस रुपये, लिख दिया बराबर। पी हमें निकालना है, पी पता नहीं है, ब्रैकेट खोलेंगे तो गुणा लग जाएगा, इंटू आर हमें पाँच परसेंट, आर मतलब दर, पी मतलब मूलधन। मैंने बता दिया कि आपको समझ में ना आए क्या है आर आर कर रहे हैं। तो पाँच परसेंट दर है, आर को ही दर बोलते हैं, तो पाँच परसेंट ऊपर रखेंगे, बट स्क्वायर है तो दो बार होगा, पाँच बटे सौ इंटू, फिर स्क्वायर है तो दो बार होगा ना, खोलेंगे तो फिर पाँच परसेंट, पाँच बटे सौ। अब इसको काट लो, पाँच इक्के पाँच, पाँच दूनी दस, जो कि एक जीरो और आ जाएगा। ये भी पाँच इक्के पाँच, पाँच दूनी दस, बीस आ जाएगा। अब बराबर कैलकुलेशन कर लेंगे। जो चीज़ बराबर में होती है तो इसको इधर आएगी तो इधर गुणा में हो जाएगी, जैसा कि मैं बता रहा हूँ। P बराबर क्या करेंगे, P बराबर ये ये भाग में है तो इधर आके गुणा में हो जाएगी, ठीक है। पक्षांतर करना आता होगा आप लोगों को, तो मैं इसको पक्षांतर कर रहा हूँ, बीस इंटू बीस इंटू पैंतीस, आप लोग समझ लीजिएगा पैंतीस। तो इसको मैं गुणा कर दूंगा, दो जीरो डायरेक्ट आ जाएंगे, एक दो, क्योंकि गुणा करते हैं तो जीरो तो लास्ट में हो ही जाएगा अगर जीरो है तो। अब कैसे करेंगे, पैंतीस दूना सत्तर, जीरो जीरो पहले लिख दिया तो दो बचा यहाँ पर, फिर दो बचा, पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर दूना कितना हो जाएगा एक सौ चालीस, फिर एक जीरो आ गया, यानी हमारा मूलधन कितना आ गया P बराबर, यहाँ पर हम लाइन खींचे दे रहे हैं समझने के लिए, P बराबर हमारा कितना आ गया चौदह सौ रुपये। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा, हंड्रेड परसेंट बहुत बारीकी से बताया है। और दूसरा सवाल आ जाओ दिखाते हैं। दूसरा सवाल के लिए जो कि ये तीन वर्ष का है, और तीन वर्ष के लिए फार्मूला आपको पता होगा, नहीं पता है तो मैं बताने जा रहा हूँ, आप लोग ध्यान दीजिएगा। तीन वर्ष के लिए फार्मूला होता है, ये दो वर्ष के लिए था, यहाँ पर तीन वर्ष के लिए बताने जा रहा हूँ। वाई का मतलब वर्ष है, शॉर्ट में मैं लिख रहा हूँ। तीन वर्ष के लिए C I minus S I का अंतर बराबर क्या होता है, मैं बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। इसमें केवल थोड़ा बढ़ जाता है, P यानी मूलधन ब्रैकेट में आर बटे हंड्रेड का होल स्क्वायर, सेम वही रहता है दो वर्ष तक, दो वर्ष का यहाँ तक लगेगा, उसके बाद केवल होता है इंटू तीन सौ प्लस आर, आर जहाँ पर ये दर है बटे हंड्रेड, तो इसी में रख देंगे बस। जैसा कि सवाल पढ़ते हैं, दस परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष के लिए किसी धनराशि के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर छः सौ बीस रुपये हो तो वह धनराशि कितनी होगी। धनराशि पूछा है, ठीक है, धनराशि पूछा है तो यानी P मूलधन पूछा है। चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज का अंतर कितना है, छः सौ बीस रुपये रख देंगे, ध्यान से देखिएगा, छः सौ बीस रुपये रख दिया।
अंतर बराबर पी तो हमें निकालना ही है, इंटू आर स्क्वायर यानी आर बटे हंड्रेड इंटू आर बटे हंड्रेड, दो बार लिखा जाएगा, ठीक है। यानी आर हमारी दर कितनी है, दस परसेंट, दस बटे सौ इंटू दस बटे सौ इंटू तीन सौ, तीन सौ प्लस आर, यानी आर, आर का मतलब यहीं पर हम रख के बताई दे रहे हैं, आर यहाँ पर कितना दिया है, दस परसेंट, ठीक है, दस परसेंट दिया है। तो इसी में हम पहले यहीं से दो जोड़ दे रहे हैं, ज़्यादा लंबा कैलकुलेशन नहीं करना चाहते हैं, आप लोग समझ लीजिएगा। यानी तीन सौ प्लस और दस कितना हो जाएगा, तीन सौ दस, तीन सौ दस बटे हंड्रेड। बस इसको कैलकुलेशन कर लीजिए, आपका आंसर जीरो से जीरो कट जाएगा, एक जीरो से और जीरो कट जाएगा, फिर जीरो से जीरो कट जाएगा, तो यहाँ पर पी बराबर कितना आ जाएगा, इधर भाग में इधर गुणा में हो जाएगा, छः सौ बीस इंटू हंड्रेड इंटू दस। अब यहाँ पर पी इधर लिखेंगे, पी को इधर पक्षांतर कर लेंगे, तो पक्षांतर करेंगे तो ये भाग में है और इधर ये भी भाग में है पी के, तो ये नीचे ऊपर नीचे हरदम गुणा हो जाता है। तो इधर पी बराबर छः सौ बीस इंटू सौ, सौ बचा है, जीरो से जीरो तीन कर चुके हैं, दस बचा है, दस लिख दिया। उसके बाद हम डायरेक्ट हम चार जीरो लिख देंगे, क्योंकि गुणा करेंगे तो चार जीरो वैसे में लास्ट में Ayenge, एक दो तीन चार, तीन जीरो हो गए और एक ही चार जीरो, ठीक है, चार जीरो लिख दिया। उसके बाद डायरेक्ट हम कर देंगे, बासठ केवल बचा, चार जीरो तो पहले ही लिख दिया, तो बासठ इक्के बासठ, बासठ इक्के बासठ, यानी पी बराबर कितना आ गया मूलधन, छः लाख बीस हज़ार, छः लाख बीस हज़ार रुपये आ चुका है, ठीक है, आंसर छः लाख बीस हज़ार रुपये आ चुका है। आशा करते हैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है, कहीं पर नहीं आया है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट Video में, जब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना। जय हिंद।